Friends, welcome to our channel. आज हम लोग बात करेंगे श्रीलंका और वेस्टइंडीज़ के बीच पहला ओडीआई मुकाबला होने वाला है। टी ट्वेंटी मुकाबला में देखा तो श्रीलंका ने बहुत ईजिली विन किया था, दो एक से भी जीता है। अब यहाँ बात कर लेते हैं ओडीआई का मुकाबला। तो ओडीआई का मुकाबला में जो देखिएगा तो कम से कम ऑलराउंडर की भूमिका थोड़ा सा ज़्यादा अहम हो जाती है, क्योंकि उनको जो है पचास ओवर का बॉलिंग बैटिंग का जो है उसमें थोड़ा सा उनका जो है महत्व बहुत बढ़ जाता है। अब देखते हैं फर्स्ट ओडीआई का मुकाबला जो हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है, क्योंकि पिच का रिपोर्ट जब तक जानिएगा नहीं और इस पिच पे किसका अहम योगदान होता है बैटिंग बॉलिंग और किसका, तब तक आप पूरा का पूरा गेम नहीं बना पाइएगा। ऐसे पॉइंट वाइज जाइएगा तो किसी को भी आप टीम बना लीजिए, वो अलग बात है, लेकिन ड्रीम लीग जीतने के लिए थोड़ा सा आपको पिच रिपोर्ट जानना बहुत ज़रूरी है और इस पिच पे किनका प्रदर्शन अच्छा रहता है वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो पालकल का पिच देखिएगा तो पिच क्या है, बैटिंग पिच है, नो डाउट उनका बैटिंग पिच है। आपको दो सौ पचासी से दो सौ पंचानवे इनका एवरेज स्कोर है। यहाँ देखिएगा दो सौ पचासी से दो सौ पचास, मतलब कि अगर थोड़ा सा अच्छा बल्लेबाजी कर दिएगा तो 300 क्रॉस भी कर दिएगा, थोड़ा सा कम बल्लेबाजी कीजिएगा तो दो सौ पैंसठ से दो सौ सत्तर मीन्स की बैटिंग के लिए एकदम परफेक्ट पिच है। अब यहाँ विकेट किसने क्या लिया है भाई, तो अड़तीस विकेट फास्टर ने लिया है, पेसर्स ने लिया है, चौंतीस विकेट स्पिनर्स ने लिया है। मीन्स की विकेट का भी बंटवारा है कि फास्टर स्पिनर्स दोनों को आपको मदद मिलते हुए नजर आ रहा है। तो यानी कि ये बैटिंग पिच और आइडल पिच है जो एकदम पूर्णतः जो ओडीआई का मुकाबला है उसके लिए बेस्ट पिच है। अब टॉस जो यहाँ जीतता है वो क्या करता है, सबसे पहले वो बैटिंग चूज करता है। अस्सी परसेंट लोग जो है बैटिंग चूज करते हैं, लेकिन यहाँ बैटिंग पिच है तो यहाँ चेसेबल पिच भी है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यहाँ लोग चाहते हैं कि अपना 300 प्लस स्कोर कर दे और बाद में जो है विपक्षी टीम को आउट कर दे, जो मुश्किल है क्योंकि जो पहले बैटिंग किया है उसका विनिंग परसेंटेज 42% ही है, यानी कि आप बोल सकते हैं 50% से नीचे है, तो यानी चेस करने वाली टीम भी अच्छा खासा जीती है। तो मानकर चलिए कि यहाँ जो टॉस है कोई उतना ज़्यादा अहम नहीं रहेगा, पहले बैटिंग करेगा या पहले बॉलिंग करेगा, इस तरह से दिखेगा तो आपको प्लेइंग इलेवन चूज करने में थोड़ा सा ईजी हो जाएगा इस पिच पे। अब दोनों के बीच लास्ट में आठ मुकाबला हुआ है, उसमें पाँच ने श्रीलंका ने जीता है, तीन वेस्ट इंडीज। मीन्स कि आप मान के चलते हैं फिफ्टी फिफ्टी का ही चांसेस है, कोई भी जीत सकता है, जो अच्छा खेलेगा उसके जीतने की संभावना ज़्यादा है। और दोनों में जो है आपके अच्छे खासे प्लेयर हैं जो आपको मैच जिताऊ पारी खेल सकते हैं। अब देखिएगा तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से इधर जो है ओपनिंग करने के लिए आजकल जो आते हैं ब्रेंडन किंग के साथ ए अल्थनाज ओपनिंग करने के लिए आते हैं। देखिएगा इवन लुइस को मैंने बारहवां नंबर पर रखा है, हो सकता है कि इवन लुइस को मौका ना मिले, टी ट्वेंटी खेलते हैं इसलिए उनको मौका न मिले, ए अल्थनाज को मौका मिल सकता है। फर्स्ट डाउन में देखिएगा साई होप है, साई होप के किनारे मैंने एक ये एरो लगाया है और एक ये नंबर डाला है। अब ये एरो और ये नंबर साथ साथ बताते चलते हैं। साई होप का इस पिच पे रिकॉर्ड अच्छा है, आप देखिएगा जिसके जिसके किनारे लगा हुआ है वो इस पिच पे बहुत ही अच्छा गेंदबाजी और बल्ले बल्लेबाजी किया है, इसलिए उनके सामने वो टिक लगा है। और ये नंबर बता रहा है कि जो आपका एवरेज पॉइंट है, उनका एवरेज पॉइंट इस पिच पे लगातार लास्ट पाँच से दस मैचों में उनका एवरेज पॉइंट नंबर रैंकिंग में पाँचवां नंबर पर है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से।
और फिर जे एंड्रयू विकेट कीपर बल्लेबाज है, जे एंड्रयू इनका रैंकिंग दूसरा है, मीन्स कि इधर जो बल्लेबाजी है थोड़ा सा अच्छा कर रहे हैं, सेकंड राउंड में वो बैटिंग करने के लिए आएंगे तो उनका भी परफॉर्मेंस अच्छा हो सकता है। फिर के कार्टी नो डाउट बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, इनको उतना मौका नहीं मिलता, वनडे में मौका मिलता है और जब भी मौका मिलता है वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। उसके बाद फिर रेमन शेफर्ड, इनको तो आप किसी भी टीम में रखिए, आप अपने ड्रीम टीम में रख सकते हैं और कैप्टन के भी प्रबल दावेदार हैं क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करते हैं, तो आपको एक मेरे पिक ये हो जाएंगे और साई होप हो जाएंगे। और रैंकिंग में देखिएगा तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से चौथे नंबर पर रैंकिंग है, मीन्स कि एवरेज पॉइंट के हिसाब से देखिएगा तो बहुत ही अच्छा आप चूज अच्छा प्रस्तुत कर रहे हैं। ये एक प्लेयर जो है ना हमारे लिए बहुत अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन इनका परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा नहीं है। आप देखिएगा तो एशिया महादेश में आप स्पिनर्स होके आप विकेट नहीं ले रहे हैं और रन भी नहीं मार रहे हैं, तो ये थोड़ा सा डाउटफुल प्लेयर है, लेकिन हमारे टीम में ये जगह बनाते हुए दिख रहे हैं। फिर Alzarri Joseph no doubt one one day मुकाबला में देखिएगा इस पिच पे भी इनका रिकॉर्ड अच्छा है और नंबर तीन का रैंकिंग है, मीन्स कि आप देख सकते हैं एवरेज पॉइंट में हमेशा ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। और वनडे गेम में आप देखिएगा तो बॉलर जो अच्छे बॉलर हैं वो आपको एक से दो विकेट निकालते हुए दिखेंगे, तो उनको आप अपने टीम में रख सकते हैं। नंबर वन देखिएगा इस टीम में जी मोटी है, इधर परफॉर्मेंस प्रत्येक मैच में दो से तीन विकेट, एशिया महादेश में आपको विकेट निकालने की संभावना ज़्यादा है, जी मोटी के साथ आप जा सकते हैं। हेडन वाल्स और जेडन सील्स, जेडन सील्स को आप अपने टीम में रख सकते हैं क्योंकि बॉलिंग अच्छा करते हैं, आपको थोड़ा सा स्विंग करते हैं और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, जिसे विकेट निकाल रन बनाने की भी संभावना है। और वनडे में उनका हेडन वाल्स जो है हमारी टीम में जगह बनाते हुए नहीं दिख रहे हैं। फिर बारहवां देखिए सैमरन रदरफोर्ड, समार जोसेफ और एम फोर्डे, मेरे ख्याल से ये आपको खेलते हुए नजर नहीं आएंगे इवन ल्यूइस के नीचे। तो इस तरह से देखिएगा तो तीन प्लेयर हमारे Shai Hope, Romario Shepherd, Roston Chase, Alzarri Joseph, जी मोटी हम लोग अपनी टीम में रख सकते हैं। ऐसे और भी प्लेयर बढ़ाया जा सकता है अगर हम लोग को श्रीलंका प्लेयर की तरफ से नहीं मिलेगा तो, लेकिन जिसका ग्राउंड है वो उस तरह से आपका टीम चूज़ करेगा तो उसके बल्लेबाज और बॉलर को ज़्यादा रखना पड़ेगा क्योंकि उनको कंडीशन उनको पता है। अब बात करते हैं श्रीलंका का। श्रीलंका की तरफ से देखिएगा तो ये तीन में से कोई दो ओपनिंग करने के लिए आएंगे और जो दो ओपनिंग करने के लिए आएंगे तो मेरे ख्याल से लग रहा है एन मधुशंका आपको नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि देखिएगा तो इस पिच पे दोनों का रिकॉर्ड पी निशंका और ए फर्नांडो का अच्छा है। और ये देखिएगा पी निशंका का ओवरऑल देखिएगा श्रीलंका की तरफ से जो टॉप परफॉर्मर है उसमें 50 पॉइंट प्लस एवरेज पॉइंट में 50 प्लस जो लाया है उस प्लेयर को मैंने नाम लिखा है, तो उसमें पी निशंका भी आते हैं, तो ये आपके ड्रीम टीम में जा सकते हैं। अभी आप बात नहीं करते थे। ए फर्नांडो का भी परफॉर्मेंस देखिएगा तो ठीक है, ठाक ही है, ओपनिंग करने के लिए आते हैं, आपको ड्रीम टीम का पॉइंट देके जाएंगे, तो इनको भी आप अपने रख सकते हैं। फिर के मेंडिस का देखिएगा तो के मेंडिस का परफॉर्मेंस आपको आठवां पोजीशन पर है, लेकिन इस पिच को उतना ज़्यादा बल्लेबाजी नहीं कर पाए उतना अच्छा। फर्स्ट डाउन प्लेयर हैं तो आप इनको टीम में रख सकते हैं या डाउटफुल प्लेयर के रूप में रख सकते हैं, किसी किसी टीम में आप रख सकते हैं, किसी किसी टीम में आप नहीं रख सकते हैं। फिर एस समरविक्रमा हमारे ख्याल से इस प्लेयर को इस जगह टीम में नहीं बनता है। सी एस लंका, तीसरे नंबर पे ओवरऑल 50 पॉइंट में तीसरे नंबर पे है और सी असलंका एक आपके बहुत ही अच्छा पिक होंगे। 50-50 के लिए तो खासकर पिक होंगे क्योंकि ये मिडिल ओवर में बैटिंग करने के लिए आएंगे जो आपको गति प्रदान करता है और बीच में जो है ना ये कोटा पूरा भी करते हैं बॉलिंग का, आपको चार से पाँच ओवर बॉलिंग करेंगे, एक से दो विकेट निकालने की संभावना है, इसलिए सी असलंका को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। फिर आपको मौका हो सकता है जे लियांग, डी वेलेजा और डब्ल्यू हसरंगा, ये तीन में से आपके दो खेलते हुए नजर आएंगे। डी डब्ल्यू हसरंगा वनडे मुकाबला हो, आप नंबर वन है, आप देखिएगा नंबर वन भी हैं और इनको आप कैप्टन बना सकते हैं अधिकतर मैचों में, तो डब्ल्यू हसरंगा हो गए। डी वेलेजा के भी देखिएगा तो चौथे नंबर पे हैं, जे लियांग खेलते हुए नजर आएंगे, तो डी वेलेजा को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं क्योंकि श्रीलंका के पिच पे ग्राउंड पे थोड़ा सा स्पिनर्स को ज़्यादा मदद मिल सकता है। विकेट में देखिएगा चौंतीस विकेट है, लेकिन आपको देखिएगा तो इधर को ये लगातार चार से पाँच मैच हुए उसमें उनके विकेट की संख्या स्पिनर्स की बढ़ी है, पहले आपको फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलता था। अब के कमांडो मेंडिस को हो सकता है कि ऊपरी क्रम में जहाँ मैंने जियाल जे लियांग को डाला है और इनका परफॉर्मेंस देखिएगा तो आपको बहुत अच्छा खेल रहे हैं, या समर विक्रमा के जगह पर आएंगे तो ये भी आपके टीम में जगह बनाते हुए दिख रहे हैं कमांडो मेंडिस, क्योंकि अभी जो है श्रीलंका की तरफ से यही एक प्लेयर हैं जो आपको प्रत्येक मैच में अच्छा खासा बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो आप इनको अपनी टीम में रख लीजिएगा। बॉलिंग में एम तीक्षणा एक से दो विकेट निकालेंगे, आपको ड्रीम टीम की संभावना में ये भी आपके टीम में आ सकते हैं। C Wickrasinghe, D Madushanka, A Fernando, J Batsby और एम सिराज। अब इसमें से देखिएगा तो आप एक से दो बॉलर को रख सकते हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं तो डी मधुशंका को आप अपनी टीम में चल जाएगा, लेफ्टी बॉलिंग करते हैं डी मधुशंका। आप देखिएगा तो उनको जो बॉलिंग स्टाइल है थोड़ा सा अच्छा है और इसको सूट भी करता है आपको वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर को विकेट निकालने के लिए, और एक स्पिनर में जे वैंसवी के साथ आप जा सकते हैं। इस तरह से देखिएगा तो आपका ये आपका दोनों टीम का पंद्रह सोलह सदस्यीय टीम था जिसके बारे में हम लोगों ने बात किया। अब हम लोग को जो है ड्रीम टीम के बारे में बात करना है, कौन सा प्लेयर ड्रीम टीम में होगा उसके लिए हम लोग बात करते हैं। चूज करने के लिए तो ड्रीम टीम में सबसे पहला प्लेयर मैंने पहले ही बोला था डब्लू हसरंगा। अगर आपके टीम में खेल रहे हैं तो डब्लू हसरंगा आपके नंबर वन प्लेयर होंगे और ये कैप्टन के भी बस बहुत ही प्रबल दावेदार हैं, क्योंकि आपको बॉलिंग में आपको तीन से चार विकेट निकाल के ले जाएंगे। दस ओवर का कोटा, इनका दस ओवर खेलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और बैटिंग में जो निचले क्रम में बल्लेबाजी करते हैं तो अच्छा अच्छा शॉट लगाकर ये आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं पहले प्लेयर। अब दूसरे प्लेयर देखिए, दूसरे प्लेयर वैसा प्लेयर जो आपको ऊपरी क्रम में बल्लेबाजी करता हो, तो इधर से देखिएगा वेस्ट इंडीज की तरफ से देखिए तो साई होप, साई होप और ये भी कैप्टन का बल्लेबाज है और नो डाउट ये साई होप जो वनडे के लिए बहुत ही बेस्ट प्लेयर है, आपको थोड़ा सा रुक कर खेलते हैं और लंबा चौड़ा स्कोर करते हैं, जिस कारण से हमारी टीम में ये जगह बनाते हैं। तीसरे आप देखिएगा Romario Shepherd, R Shepherd, R Shepherd जब भी खेलते हैं आपको जो है आपके टीम में कैप्टन के प्रबल दावेदार रहेंगे, क्योंकि ये है निचले क्रम में बल्लेबाजी भी धुआंधार करते हैं, दस ओवर में दो से तीन वो विकेट भी निकालते हैं, तो आपको ये तीसरे नंबर के प्लेयर हैं। चौथे नंबर में देखिएगा तो ये opener P Nissanka, A Fernando, ये दोनों में से किसी एक को रख सकते हैं या दोनों को रख सकते हैं। पी निशंका, पी निशंका या ए फर्नांडो। मीन्स की आप ये दोनों प्लेयर को रख सकते हैं और या तो सिंगल प्लेयर को पी निशंका के साथ दिएगा। वनडे के गेम में इनका जो है थोड़ा सा एवरेज अच्छा है और ये जो थोड़ा सा ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करते हैं और श्रीलंका का पिच भी इनको सूट करती है, तो चौथे नंबर पर हो सकते हैं। पाँचवें नंबर पर ये फर्नांडो को भी साथ जा सकते हैं। ये टॉस पर निर्भर करेगा, अगर श्रीलंका पहले बल्लेबाजी करते हैं तो दोनों को रखना है, बाद में बल्लेबाजी करती है तो एक प्लेयर के साथ जा सकते हैं। पाँचवें नंबर पर आप देखिएगा तो सी असलंका, सी असलंका ये बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे और आपको परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा देते हैं अपनी टीम के लिए। आप जब भी देखिएगा तो इनका परफॉर्मेंस बैटिंग से भी, बॉलिंग से भी और फील्डिंग से भी, ये भी आपको एक बहुत ही बेहतरीन ऑलराउंडर के रूप में उभर कर आ रहे हैं, जिसमें कि कैप्टन के प्रबल दावेदार आपको ये दिखते हैं पाँचवें नंबर पर। छठे नंबर पर देखिए आपको जो है थोड़ा सा बॉलर को भी रखना पड़ेगा, क्योंकि बॉलर जो है वनडे में दस ओवर का, टी ट्वेंटी में चार ही ओवर का कोटा पूरा करना रहता है, उसमें थोड़ा सा मुश्किल होता है विकेट निकालना। वनडे में दस ओवर का कोटा है, उनको कोई दो ओवर तीन ओवर अगर खराब भी चला जाता है विकेट निकालने की संभावना रहती है। तो आप देखिएगा नंबर वन में जी मोटी है और ये जो सूट पिच करेगा ये इनके लिए बहुत ही अच्छा सूट करेगा। तो जी मोटी छठे नंबर पे, सातवें नंबर पर एलजेरी जोसेफ, ये दोनों जो है अपने कोटा में दो से तीन विकेट निकालेंगे और ड्रीम टीम का हिस्सा बनेगा और दो विकेट निकालने के बाद ड्रीम टीम का हिस्सा बनेंगे ही बनेंगे। तो ये आपके सात प्लेयर हो गए। आठवें प्लेयर, नौवें प्लेयर, दसवें प्लेयर और ग्यारहवें प्लेयर। अब आते हैं हम लोग का इधर से बॉलिंग कौन है, तो इधर से देखिएगा एम तीक्षणा ऊपरी क्रम में भी गेंदबाजी करेंगे, मिडिल में भी करेंगे, लास्ट में भी करेंगे। इनका विकेट थोड़ा सा बॉल जो है विकेट निकालने के लिए थोड़ा सा कम हमको लगता है, एक से दो विकेट निकाल लेंगे तो बहुत है, लेकिन चांसेस कम है। आप डी मधुशंका लेफ्टी जो बॉलिंग करेंगे, डी मधुशंका, डी मधुशंका आपको ये आपको विकेट निकालते हुए दिखेंगे, क्योंकि ये जो है आपको पहले गेंदबाजी करें बाद में गेंदबाजी करें, एक से दो विकेट निकालेंगे और ड्रीम टीम का ये हिस्सा रहेंगे। अब देखिएगा एक स्पिनर जो है जे वेंसी और आपको ए फर्नांडो, सॉरी ए फर्नांडो, ये दोनों में से किसी एक को रख सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग को ऊपरी क्रम में देख लेते हैं। तो देखिए के मेंडिस और ये के मेंडिस, ये दोनों में से किसी एक के साथ जाइएगा, जो आपको पसंद आए उनके साथ चल जाइएगा। मेरे ख्याल से जो है इस समर विक्रमा के समय जगह पर जो बल्लेबाजी करेंगे कमांडो मेंडिस, उनके साथ जाऊंगा। और ये भी कैप्टन के प्रबल दावेदार हैं। रीज़न क्या है, ये जो है श्रीलंका की तरफ से अभी नंबर वन बल्लेबाज है। आपको टी ट्वेंटी हो, टेस्ट हो, वनडे हो, प्रत्येक में बल्लेबाजी बहुत अच्छा करता है, तो इनके साथ आप जा सकते हैं। विकेट कीपर बल्लेबाज में आते हैं तो देखिए जे एंड्रयू का नाम बहुत कम लोग रखेंगे, प्लेइंग इलेवन में रखेंगे, लेकिन जे एंड्रयू का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। इनको देखिएगा वेस्ट इंडीज़ की तरफ से दूसरे नंबर पर एवरेज पॉइंट में, मीन्स की आपका साठ सत्तर पॉइंट का है, तो इनको भी आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे प्लेयर जो है इनको इग्नोर करेगा और यही आपको ड्रीम टीम जितवाएगा, यही प्लेयर आपको ड्रीम टीम जिताएगा, क्योंकि इनको बहुत कम लोग लेंगे परसेंटेज में। आप ध्यान दीजिएगा तो इनका परसेंटेज होगा आपको दो से तीन परसेंट होगा और ये आपके ड्रीम टीम में आते हैं तो आपको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। आप थोड़ा सा इसको ध्यान दीजिएगा। ग्यारहवां प्लेयर में मेरे एक फेवरेट प्लेयर जो हैं रोस्टन चेस, मेरे फेवरेट प्लेयर, क्योंकि ये जो पिच है ना रोस्टन चेस के लिए एकदम मन मुताबिक है, लेकिन उस तरह से परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, जिस कारण से आप इनको अपनी टीम में रख सकते हैं या इनको टीम से बाहर भी कर सकते हैं, या इनके जगह पर डी वेलेजा, डी वेलेलगा के साथ जा सकते हैं। इस तरह से देखिएगा तो ये आपका पहला ओडीआई के लिए परफेक्ट प्लेइंग इलेवन तैयार हुआ है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए नो डाउट डब्ल्यू हसरंगा पहला, दूसरा शाई होप, तीसरा रोमन शेफर्ड, सी एस लंका, चार मेनली रूप से हैं। पांचवा में मैं कैन मेंडिस के साथ जा रहा हूँ। इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन एक्सचेंज करके बना सकते हैं। डब्ल्यू हसरंगा के साथ शाई होप, डब्ल्यू हसरंगा के साथ पी निशंका भी बना सकते हैं, डब्ल्यू हसरंगा के साथ सी एस लंका, सी एस लंका के साथ शाई होप, शाई होप के साथ रोमन शेफर्ड। इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाकर पहले मैच में जो है आप अच्छे खासे रकम जीत सकते हैं श्रीलंका और वेस्ट इंडीज के पहले वनडे मुकाबले में।